नमस्कार, मैं drvipinbansal, vastu consultant. हमारे इस सीरीज़ में Plot चयन से लेकर भवन निर्माण तक और भवन निर्माण से लेकर गृह प्रवेश तक, इस सीरीज़ के अंदर आज फिर मैं आपके लिए एक और नया विषय लेकर आया हूँ। आज का जो विषय है वो है फर्श की ढलान। आपका Plot East facing पूर्वमुखी है तो वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके यहाँ फर्श की ढलान कैसे होनी चाहिए। आपका Plot पूर्वमुखी यानी East facing है और आपके Plot का साइज़ बड़ा है और आप अपनी पूरी की पूरी बिल्डिंग South की दीवार पर बनाते हैं। वेस्ट में भी ओपन एरिया है, East में भी ओपन एरिया है और North में भी ओपन एरिया आपने रखा हुआ है। तो ऐसे में जो फर्श की ढलान है वो South वेस्ट कॉर्नर से वेस्ट होते हुए North वेस्ट कॉर्नर की ओर आनी चाहिए और ऐसे ही East में South East कॉर्नर से East होते हुए North East कॉर्नर की ओर फर्श की ढलान आनी चाहिए। उसके बाद जो आपके North की वॉल है उसमें North वेस्ट कॉर्नर से North होते हुए North East कॉर्नर की ओर फर्श की ढलान आनी ही चाहिए। जिस घर की फर्श की ढलान सही हो जाती है उस घर के अंदर पॉजिटिव एनर्जी अपने आप में बन जाती है और वो पॉजिटिव एनर्जी हमेशा ही बनी रहती है। जब सारे फर्श की ढलान North East कॉर्नर में आ जाती है तो वहाँ पर आप रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक बनाकर उसके अंदर भी सारा पानी उतार सकते हैं। ऐसे ही जो आपकी छत है, छत का जो स्लोप बनता है वो स्लोप भी आपका North में, East में या North East में ही आना चाहिए और सारा पानी आपका रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक में North East की ओर जाना चाहिए। आपने सारा पानी बाहर गली में निकालना है तो वो पानी आप East सेंटर से North East की ओर से भी निकाल सकते हैं और North East कॉर्नर से भी सारा साफ पानी निकाल सकते हैं। तो सारा पानी आप North East कॉर्नर से बाहर निकाल सकते हैं। दिक्कत कहाँ आती है? जिनके घर पुराने बने हुए हैं, फर्श ऊंचा नीचा हो जाता है, ऊबड़ खाबड़ हो जाता है, गैस बन जाती है, फर्श फट जाता है, तो ऐसी जगह हमेशा negativity आती है और उस घर के अंदर नेगेटिव एनर्जी अपना घर बना लेती है। घर का जो माहौल है वो दिन प्रतिदिन खराब होता चला जाता है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं और पैसा लगाने जा रहे हैं, क्योंकि जब भी व्यक्ति घर बनाता है तो उसमें पैसा तो भरपूर लगता है। और मैं इस सीरीज़ में आपको एक एक पॉइंट डिटेल से बता रहा हूँ, तो आप मेरी सभी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें, क्योंकि इस सीरीज़ में आपको सारी बातें एक एक करके मैंने अपनी हर एक वीडियो में बताई है।
क्योंकि जब भी किसी भी Plot पर भवन निर्माण करते हैं तो भवन निर्माण करने से पहले मैप को डिज़ाइन किया जाता है। आप अपने घर के मैप को जो डिज़ाइन करें तो उसको एज पर vastu डिज़ाइन करें ताकि आपको घर बनाते समय किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए। आप जो अपना मैप आर्किटेक्ट से तैयार कराएं तो उसको vastu कंसल्टेंट से एक बार ज़रूर चेक करा लेना चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति जिस फील्ड में प्रोफेशनल होता है वो व्यक्ति उस फील्ड के बारे में प्रॉपर तरीके से जानता है। तो मैं कहना चाहूँगा कि आप अपने घर के मैप को vastu कंसल्टेंट से ज़रूर चेक कराएं। आप अपनी किसी भी साइट के बारे में हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं, और आप अपनी किसी भी साइट का हमारे यहाँ से मैप बनवाना चाहते हैं तो हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। आप अपने यहाँ पर साइट विजिट के लिए हमें इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव लिखा। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक भी आपके घर को vastu दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि मेरी जो ये सीरीज़ है Plot चयन से लेकर भवन निर्माण तक और भवन निर्माण से लेकर गृह प्रवेश तक, इसके सभी प्रोग्राम आपके पास लगातार आते रहेंगे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।